हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस स्पेनिश सुपर कप के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा रियल बेटिस वर्सेस बार्सिलोना के बीच। मैच का वेन्यू होगा neutral Saudi and kick off होगा रात में 12:30 AM पे। तो बार्सिलोना आप जानते होंगे ला लीगा का one of the top club माना जाता है। करेंटली ये पॉइंट्स टेबल में भी ला लीगा में टॉप में है और बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रही है टीम। इनका मैच है रियल बेटिस से। रियल बेटिस भी ला लीगा की टॉप फाइव सिक्स टीम्स में काउंट होती है और इनके पास भी अच्छी स्क्वाड है। ये भी पूरी तरह से कैपेबल है ला लीगा की बड़ी से बड़ी टीम को टक्कर देने में। बट यहाँ पे जो फेवरेट टीम है वो बार्सिलोना ही होगी, बिकॉज ये एक या दो लेवल ऊपर है एज कंपेयर टू बेटिस। ये वर्ल्ड की one of the top team में काउंट होती है, कई बड़े बड़े सुपरस्टार्स इनके लिए खेलते हैं। तो अभी स्मॉल लीग में तो हम बारसा को ही बैक करके अपनी टीम बनाएंगे, लेकिन अगर ये मैच में बेटिस ड्रॉ के बाद एक्स्ट्रा टाइम के बाद पेनाल्टी में ले जाती है तब भी मुझे सरप्राइज नहीं होगा, या अगर ये मैच बेटिस उलटफेर करके जीत जाती है तब भी सरप्राइज नहीं होगा। रियल बेटिस ऐसा करने में कैपेबल है, लेकिन फिलहाल के लिए हम बार्सिलोना को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। और इसके अलावा इन दोनों के जो मैच का विनर होगा रियल मैड्रिड को फेस करेगा फाइनल में, क्योंकि कल जो रियल मैड्रिड ने अपने मैच में पेनाल्टी शूटआउट में विन रजिस्टर कर ली थी। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो मेरे Telegram Channel का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ दोनों का लास्ट मैच कैसा रहा। तो दोनों ने अपना लास्ट मैच ला लीगा में खेला है। बार्सिलोना ने तो अपने आर्च राइवल एटलेटिको मैड्रिड को वन नील के मार्जिन से हराया। और इस मैच की खास बात यह थी, इस मैच में बिना लेवांडोव्स्की के अपने टेलिस्मैन के बार्सिलोना उतरी थी, तब भी उन्होंने एटलेटिको को हरा दिया। डेम्बेले का गोल था और गावी का असिस्ट था। जबकि बेटिस ने अपने लास्ट ला लीगा मैच में टू वन से वेलेकानो को हराया, जो एक गोल है हेनरिक ने मारा, फकीर का असिस्ट था और एक ओन गोल आया था। बाकी मैंने बता दिया ऑल्दो कैपेबल बेटिस भी है इनको हराने में, लेकिन यहाँ पे फेवरेट बारसा ही होगी। तो अभी हम स्मॉल लीग में बारसा को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। तो अब मैं आ जाता हूँ डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले बारसा की बात करते हैं, फेवरेट है। अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं सेवन प्लेयर अभी बारसा की पिक करूंगा स्मॉल लीग में। तो इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। मार्क एंड्रे टेर स्टेगन इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे कुंडे, अराउओ, क्रिस्टेंसन और जॉर्डी अल्बा। तो फिलहाल इस मैच में अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं बारसा को करूंगा, दूसरा पोजीशन भी डोमिनेट करेंगे। तो अभी मैं मैक्सिमम डिफेंडर बारसा के पिक करके चल रहा हूँ। आप चाहे तो चारों पिक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं एक एक्स्ट्रा अटैकर ले आऊंगा, इस वजह से अभी मैं कोई तीन पिक कर रहा हूँ। फिलहाल अभी मेरी टॉप थ्री चॉइस है Alba, Araujo and Kounde. Although Christensen का सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई है, ऑलमोस्ट 90% है, बट स्टिल इन तीनों के मैं इनको पीछे ही रखूंगा, क्योंकि अल्बा जिस पोजीशन में खेल रहे कभी भी यहाँ से गोल असिस्ट कर सकते हैं, और अराउहो और कुंडे दोनों हेडर में अच्छे हैं और दोनों डिफेंसिव वाइज भी बहुत ज़्यादा सॉलिड है। इस वजह से अभी मेरी क्रिस्टेंसन लास्ट चॉइस है। बट अगर आपको लगता है क्रिस्टेंसन बेटर करेंगे और सेफ भी रहेगा, क्योंकि सिलेक्शन आई है, गलती से एक हेडर लग दिया, हमने पिक नहीं किया तो लॉस भी हो सकता है, तो आप मे भी कुंडे वाले प्लेस में क्रिस्टेंसन ले सकते हैं। बट फिलहाल मेरी अभी के लिए क्रिस्टेंसन फोर्थ प्रेफरेंस है, तो मैं अल्बा, अराउहो और कुंडे को पिक करके चल रहा हूँ।
अब मिडफील्ड थ्री होंगे गावी, बुस्केट्स एंड पेड्री। अब देखा जाए तो तीनों ही अच्छे प्लेयर है, बिना गोल असिस्ट तीनों ही अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैंने गावी और बुस्केट इग्नोर किया है। मैं अभी पेड्री को पिक कर रहा हूं क्योंकि पेड्री इन तीनों में मेरे according most likely goal scorer भी हो सकते हैं और ये रेगुलर हर मैचेज में अच्छा करते हैं, बिना गोल असिस्ट भी अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। बट यहाँ पे आप चाहे तो बुस्केट्स के साथ भी आ सकते हैं, ये भी रिलायबल बीस पच्चीस सेव पॉइंट दे देते हैं बिना गोल असिस्ट, डिफेंसिव वर्क करते हैं, पासेस करते हैं, जबकि गावी भी अटैकिंग वाइज असिस्ट वगैरह कर सकते हैं और ये भी डिसेंट पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा ट्रस्टवर्दी नहीं लगते हैं। अभी के लिए मैं सिर्फ पेड्री को पिक करके गया हूं। और ऐसा भी हो सकता है अगर अंसु फाती नहीं खेलते हैं, पेड्री और ज़्यादा एडवांस रोल में आ जाएंगे, एज अ लेफ्ट विंगर ही बन जाएंगे, फिर इनका रोल और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, और ज़्यादा अटैक करेंगे और फिर पेड्री के जो मिडफील्ड वाले प्लेयर्स हैं उसमें फ्रेंकी डियोंग अंदर आ सकते हैं। बट अभी मैंने सिर्फ पेड्री को पिक किया है, लेकिन गावी भी आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। फॉरवर्ड में लेवांडोव्स्की मस्ट पिक, टेलिस्मैन है बारसा के, बताने की जरूरत नहीं है, one of the best player in the world में काउंट होते हैं, एक safe and default captaincy option रहेंगे, पेनल्टी टेकर भी यही है। डेम्बेले को भी मैं मस्ट पिक कह रहा हूँ, ऑल्दो थोड़े से इनकंसिस्टेंट जरूर है, लेकिन वर्ल्ड कप के बाद से बारसा के लिए इन्होंने जितने भी मैचेस खेले हैं सब में अच्छा किया है और लास्ट दो बैक टू बैक मैचेस में स्कोर भी किया है, तो फिलहाल मैं इनको ही पिक कर रहा हूँ। अभी मैंने अंसु फाती को भी पिक किया है, लेकिन फाती वर्ल्ड कप के बाद से तीन मैच खेले आई थिंक, और तीनों में ही सिक्सटी मिनट के मार्क में या इनफैक्ट कभी उससे भी जल्दी सब्स्टिट्यूट हो गए, तो इनके रिसेंटली उतने मिनट्स एश्योर तो नहीं है, बट ये एक goal scoring midfield attacking player है, इस वजह से मैं पिक कर रहा हूँ। लेकिन अगर आपको लगता है ये फ्लॉप जाएंगे, इनसे गोल असिस्ट नहीं आएगा और ये बिना गोल असिस्ट के जल्दी सब्स्टिट्यूट हो जाएंगे, तो आप इनके वाले प्लेस में गावी या सिंपली सेफ जाना है तो फोर्थ डिफेंडर ऑफ बारसा यानी कि क्रिश्चियनसन को पिक करके चल सकते हैं। तो ये बार्सिलोना की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनल्टी इनकी लेवांडोव्स्की लेंगे और ये मैंने बारसा के सीएन के स्टेट लिखे हैं ला लीगा के। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel में। तो मेरे Telegram Channel का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट रियल बेतिस की। तो क्लाउडियो ब्रावो इनके गोलकीपर होंगे, जो इनके सेकंड चॉइस गोलकीपर हैं और ये फॉर्मर बार्सिलोना गोलकीपर भी है। आई थिंक इनको ज़्यादा टेस्ट करेगी बारसा, तो मैं गोलकीपर ब्रावो को ही पिक कर रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर रुईबाल, पजेला, फिलिपी और मिरांडा। अब इनके डिफेंडर तो अच्छे हैं ना, लेकिन बारसा के कंपैरिजन में मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं लगे, इस वजह से अभी मैं इनके सारे डिफेंडर स्किप कर रहा हूँ क्योंकि Fantasy वाइज भी कोई बहुत ज़्यादा रिलायबल नहीं है। बट स्टिल आपको किसी के साथ जाना है, पजेला अच्छा ऑप्शन है, सिलेक्शन भी आई है, डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं, हेडर में अच्छे हैं। मिरांडा भी ठीक ठाक है, ये भी फॉर्मर बार्सिलोना प्लेयर है, लेकिन इनको उतना मौका नहीं मिला, इसलिए मौका मिला because Alex Moreno अभी अनअवेलेबल है, यानी कि वो एस्टन विला चले गए, अनअवेलेबल क्या वो क्लब छोड़ के एस्टन विला चले गए, इस वजह से अब मिरांडा को मौका मिलेगा। बट फिलहाल मैंने इनके सारे डिफेंडर स्किप किए हैं। डिफेंसिव मिडफील्ड में गीडो रॉड्रिगस और विलियम करवालियो खेलेंगे। गीडो अभी अभी वर्ल्ड कप जीत के आए थे अर्जेंटीना से, लेकिन फिलहाल मैं इग्नोर कर रहा हूँ। अगर आपको किसी के साथ जाना है, करवालियो एक अच्छे ऑप्शन होंगे, इनके मिनट्स भी अश्योर रहते हैं और बिना गोल असिस्ट भी अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। तो मे बी अगर आपको इन दोनों में किसी को भी करना है, करवालियो का ऑप्शन रहेंगे, लेकिन अभी मैं इनको भी इग्नोर कर रहा हूँ, मैं और ज़्यादा अटैकिंग प्लेयर में फोकस कर रहा हूँ।
I think Nabil Fekir और कनालेस दोनों हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में रहने चाहिए। दोनों बिना गोल असिस्ट भी अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, आपस में कॉर्नर किक वगैरह भी शेयर करते हैं और गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है। तो अभी मैंने इन दोनों को पिक किया है, लेकिन कनालेस ना रिसेंटली बहुत अच्छी फॉर्म में नहीं और सब्सिट्यूट भी हो जा रहे हैं। तो मे बी अगर आपको लगता है फ्लॉप जाएंगे तो आप इनके वाले प्लेस में एक प्लेयर पे पॉइंट ले सकते हैं, वो है हेनरिक पे। हेनरिक रिसेंटली बहुत अच्छा कर रहे हैं, बिना गोल असिस्ट के डिफेंसिव भी मतलब पॉइंट भी देगा क्योंकि ये डिफेंसिव भी करते हैं। और लास्ट मैच में तो इनने एक अच्छा गोल भी स्कोर किया था जो ललीगा का वेलेकानो के अगेंस्ट मैच हुआ था। तो एक अच्छे खासे पॉइंट पिक हो सकते हैं फॉरवर्ड सेक्शन में। अगर आपको लगता है कनालेस या आप बोरखा इग्लेसियस को नहीं ले आते हैं तो आप हेनरिक पे पॉइंट ले सकते हैं। अभी मैंने लेकिन कनालेस को ही पिक किया, मैं इग्लेसियस को ही पिक कर रहा हूँ जो इनका टॉप स्कोरर है आठ गोल के साथ, दो असिस्ट भी किए हैं, पेनल्टी टेकर भी आई है। लेकिन बोरखा इग्लेसियस वर्ल्ड कप के बाद से अच्छा टच में नजर नहीं आए और हर एक मैच में जल्दी सब्सिट्यूट हुआ और बहुत ज़्यादा खास भी नहीं किया। बट मैं बड़े मैच में ट्रस्ट कर रहा हूँ इन पे, लेकिन अगर आपको लगता है फ्लॉप जाएंगे आप इनके वाले प्लेस में हेनरिक को पिक करके चल सकते हैं। तो ये रियाल बेतिस की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनल्टी बोरखा इग्लेसियस से लेंगे मोस्ट प्रॉब्ली इनकी, और ये मैंने इनके सीएन के स्टेट लिखे हैं ललीगा के। अभी जो मेरी prediction है, मैं एक narrow two one Barca victory के साथ जा रहा हूँ। I think favourite तो बारसा ही है, लेकिन बेतिस उनके लिए इजी अपोनेंट नहीं होगा, बहुत मशक्कत करके उनको ये विक्ट्री रजिस्टर हो सकती है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर मैंने ब्रावो लिए हैं बेतिस से। अभी मैंने तीन डिफेंडर लिए बारसा से, अराउहो है, अल्बा और कुंडे है। लेकिन अगर आपको सेफ जाना तो मैं भी कुंडे के प्लेस में क्रिश्चियनसन ले सकते हैं, उनका सिलेक्शन बहुत आई है, लेकिन अभी मैं उनके ऊपर कुंडे को ही ट्रस्ट करूंगा। यहाँ मैंने डेम्बेले, पेड्री, कनालेस और फकीर लिया। फॉरवर्ड में मैंने बोरखा इग्लेसियस, लेवेंडोस्की और अंसु फाती को पिक किया है। अब फाती रिसेंटली अच्छे टच में नजर नहीं आए और जल्दी सब्सिट्यूट भी आ रहे, तो आपको लग रहा है ये फ्लॉप जाएंगे तो इनके प्लेस में सिंपली क्रिश्चियनसन डिफेंस में या मिडफील्ड में आप पॉइंट ले सकते हैं गावी पे। और बाकी अगर आपको लगता है कैनालिस फ्लॉप जाएंगे या इग्लेसियस फ्लॉप जाएंगे, इन दोनों में आप किसी एक को हटा के फॉरवर्ड में लुइस हेनरिक पे पॉइंट ले सकते हैं। वो आप तभी कर पाएंगे जब आप फाती पिक ना करें, तभी आप कैनालिस के प्लेस में इनको ले पाएंगे। हाँ, इग्लेसियस वाले प्लेस में आप सिंपली लुइस हेनरिक पे पॉइंट ले सकते हैं, जो उनका लेफ्ट विंगर है या लेफ्ट मिडफील्डर है और रिसेंटली बच्चे बंदा अच्छा कर रहा है। बाकी कैप्टनसी के सेफ ऑप्शन लेवेंडोस्की रहेंगे। वाइस कैप्टनसी में मे बी उस्मान डेम्बेले सबसे सेफर ऑप्शन है, लेकिन आपको लग रहा है फाती अच्छा करेंगे, आप इनको पिक कर रहे हैं, आप इनको, या अगर आपको लग रहा है लो स्कोरिंग मैच होगा आप जॉर्डी अल्बा को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से, तो Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।